Hello friends, this is S.P. Singh and welcome to Smarter EveryDay. Dear friends, आज की क्लास में हम बात करेंगे SST की CTET और uptet एग्जाम को टारगेट करते हुए एनसीईआरटी का कलेक्शन इस क्लास में आपको मिलने वाला है। तो आज की क्लास आपके लिए बहुत ही बेहतरीन होने वाली है। इसमें हमने पॉइंट्स लिखे हुए हैं जो यूपीटेट CTET के एग्जाम में SST से रिलेटेड कई बार क्वेश्चंस पूछे गए हैं, उन्हीं के बेस पर ये पॉइंट्स लिखे हुए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की बहुत ही बेहतरीन क्लास। देखिए अभिलेख, सबसे पहले बात करेंगे अभिलेख की, फिर बात करेंगे सिक्कों की, सिक्के, फिर साहित्यिक स्रोत की बात करेंगे, उसके बाद पांडुलिपि की बात करेंगे, धर्मग्रंथ की बात करेंगे, और इसी प्रकार से बहुत ही बेहतरीन क्लास। देखिए अभिलेख क्या होता है। अभिलेख पत्थर अथवा धातु जैसी कठोर सतह पर उत्कीर्ण किए जाते हैं। जो अभिलेख होते हैं वो कहाँ, उत्कीर्ण, उत्कीर्ण मतलब उसमें ना किसी चीज में खोद करके बनाना। तो अभिलेख पत्थर या फिर धातु जैसी कठोर जो चीजें होती हैं उनकी सतह पर उत्कीर्ण किए जाते हैं, जैसे मुहरों, प्रस्तर स्तंभों, स्तूपों, चट्टानों और ताम्रपत्रों पर मिलते हैं। अभिलेख कहाँ कहाँ मिलते हैं? अभिलेख मुहरों पर मिलते हैं, प्रस्तर स्तंभों पर मिलते हैं, स्तूपों, स्तूप नहीं बने होते हैं, स्तूपों पर, चट्टानों पर मिलते हैं, ताम्रपत्रों पर मिलते हैं और मंदिर की दीवारों और मूर्तियों पर भी मिलते हैं। तो ये अभिलेख यहाँ यहाँ मिलते हैं। देखिए हड़प्पा संस्कृत के अभिलेख अभी तक पढ़े नहीं जा सके हैं। ऐसी कौन सी संस्कृति है जिसके अभिलेख अभी तक पढ़े नहीं जा सके हैं? तो हड़प्पा संस्कृति। कौन सी संस्कृति? हड़प्पा संस्कृति। हड़प्पा संस्कृति के जो अभिलेख हैं वो अभी तक पढ़े नहीं जा सके हैं। ये संभवतः किसी भावचित्रात्मक लिपि में लिखे गए हैं। भावचित्रात्मक लिपि जिसमें ये लिखे गए हैं, जिसमें उनके विचार और वस्तुओं को चित्रों के रूप में व्यक्त किया गया है। जो हड़प्पा संस्कृति के अभिलेख हैं उनको अभी तक पढ़ा नहीं जा सका है और ये जो है संभवतः किसमें लिखे गए हैं? भावचित्रात्मक लिपि में लिखे गए हैं, जिसमें क्या है, उनके विचार, उनकी वस्तुओं को चित्रों के रूप में वहां दिखाया गया है। बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। अशोक के अधिकतर अभिलेख ब्राह्मी लिपि में हैं। इससे रिलेटेड क्वेश्चंस भी पूछे गए हैं। जैसे यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ कहाँ कहाँ ये क्वेश्चन डबल पूछा गया है। ये देखिए, अशोक के अधिकतर अभिलेख निम्नलिखित लिपियों में से किसमें लिखे गए हैं? CTET 20 सितंबर जो एग्जाम हुआ 2015 को, उसमें क्वेश्चन पूछा जा चुका है।
अशोक के अधिकतर अभिलेख ब्राह्मी लिपि में है। किसमें है? ब्राह्मी लिपि में है। ठीक है, जो ब्राह्मी लिपि है ये बाएं से दाएं लिखी जाती थी। ब्राह्मी लिपि बाएं से दाएं लिखी जाती थी। केवल उत्तरी पश्चिमी भारत के कुछ अभिलेख खरोष्ठी लिपि में है। कुछ उत्तरी पश्चिमी भारत के कुछ अभिलेख हैं जो किसमें है? खरोष्ठी लिपि में है। और खरोष्ठी लिपि दाएं से बाएं लिखी जाती थी। खरोष्ठी लिपि कैसे लिखी जाती थी? दाएं से बाएं लिखी जाती थी। ठीक है, बढ़ेंगे नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। लगमान एवं शेरकुना से प्राप्त अशोक के अभिलेख यूनानी और आर्मेइक लिपियों में है। क्वेश्चन यहीं से बन जाएगा, लगमान एवं शेरकुना से प्राप्त अशोक के अभिलेख किन लिपियों में है? तो लगमान एवं शेरकुना से प्राप्त अशोक के अभिलेख यूनानी और आर्मेइक लिपियों में है। किसमें? जो लगमान और शेरकुना से प्राप्त हुए अशोक के अभिलेख हैं वो यूनानी और आर्मेइक लिपियों में हैं। इस प्रकार अशोक के अभिलेख मुख्यतः ब्राह्मी, खरोष्ठी, यूनानी और आर्मेइक लिपियों में मिले हैं। लेकिन अगर ये पूछ ले कि अधिकतर किसमें मिले हैं तो ब्राह्मी लिपि में लिखेंगे। ठीक है, लेकिन जो इसके अभिलेख हैं वो ब्राह्मी में भी हैं, खरोष्ठी में भी हैं, यूनानी में भी हैं, आर्मेइक लिपियों में भी मिले हैं, सबसे ज़्यादा ब्राह्मी लिपि में मिले हैं। ठीक है, बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अशोक को, अशोक के अभिलेखों को पढ़ने में सर्वप्रथम 1837 में सफलता मिली थी। अशोक के अभिलेख सबसे पहले कब पढ़े गए थे? 1837 ईस्वी में सफलता मिली थी इसके अभिलेखों को पढ़ने में। ठीक है, जेम्स प्रिंसेप ने अशोक के अभिलेखों को पढ़ा था। किसने पढ़ा था? जेम्स प्रिंसेप ने अशोक के अभिलेखों को पढ़ा था। अशोक के अभिलेखों को किसने पढ़ा था? जेम्स प्रिंसेप ने। लेकिन खोज सबसे पहले किसने की थी? पाद्रेपी फैंथेलर ने। अशोक के अभिलेखों की खोज सबसे पहले किसने की थी? पाद्रेपी फैंथेलर ने। अशोक के अभिलेखों को सबसे पहले किसने पढ़ा था? जेम्स प्रिंसेप ने। ठीक है, पढ़ने में सफलता कब मिली थी? 1837 में। इस प्रकार से क्वेश्चंस बन जाएंगे। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ। अब हम कुछ थोड़ी सी बात करेंगे सिक्कों के बारे में, कॉइन्स के बारे में। देखिए, सिक्कों के अध्ययन को मुद्रा शास्त्र, जिसको न्यूमिस्मेटिक्स भी कहा जाता है, न्यूमिस्मेटिक्स, सिक्कों के अध्ययन को मुद्रा शास्त्र यानी कि न्यूमिस्मेटिक्स, न्यूमिस्मेटिक्स कहते हैं। सिक्कों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? मुद्रा शास्त्र। न्यूमिस्मेटिक्स भी पूछा जाएगा, पूछा जा सकता है।
पुराने सिक्के तांबा, चांदी, सोना और जो लेड धातु होती है सीसा, उसके बनते थे। पुराने सिक्के किसके किसके बनते थे? तांबा, चांदी, सोना, सीसा धातु के बनते थे। भारत में सर्वप्रथम सोने के सिक्के कुषाणों ने जारी किए थे। भारत में सबसे पहले सोने के सिक्के किसने, किन्होंने जारी किए थे? कुषाणों ने जारी किए थे। लेकिन सोने के सर्वाधिक सिक्के गुप्त शासकों ने जारी किए। देखिए क्वेश्चन देखिए, पॉइंट देखिए, भारत में सबसे पहले सोने के सिक्के कुषाणों ने जारी किए थे, लेकिन अगर सर्वाधिक की बात करें, सबसे पहले, सबसे अधिक सिक्के किसने जारी किए? गुप्त शासकों ने। सबसे पहले कुषाणों ने तो किए थे, लेकिन सबसे अधिक गुप्त शासकों ने किए। ठीक है, सर्वप्रथम किसने किए? कुषाणों ने। और सर्वाधिक किसने किए? गुप्त शासकों ने। ठीक है, अजंता के चित्रों में मानवीय भावनाओं की सुंदर अभिव्यक्ति मिलती है। मानवीय भावनाओं की सुंदर अभिव्यक्ति कहाँ मिलती है? अजंता के चित्रों में। अजंता के चित्रों में। अजंता की गुफाएं हैं कहाँ? महाराष्ट्र में। अजंता की गुफाएं महाराष्ट्र में हैं। कहाँ हैं? महाराष्ट्र में। ठीक है, इतनी बात क्लियर हुई। अब साहित्यिक स्रोत की बात कर लें। देखिए, आप लास्ट तक अगर क्लास में बने रहेंगे तो बहुत ही बेहतरीन जानकारी आपको मिलने वाली है और यहाँ से रिलेटेड क्वेश्चंस भी मिल जाएंगे आपको। साहित्यिक स्रोत, साहित्यिक स्रोत की बात कर रहे हैं। साहित्यिक स्रोत दो प्रकार के होते हैं, एक तो धार्मिक, दूसरे लौकिक। धार्मिक साहित्य में ब्राह्मण ग्रंथ, ब्राह्मण ग्रंथ के अंतर्गत हमारे वेद, उपनिषद, रामायण, महाभारत, पुराण, स्मृति ग्रंथ और ब्राह्मणेतर ग्रंथ आ जाते हैं। साहित्यिक स्रोत कितने प्रकार के होते हैं? साहित्यिक स्रोत दो प्रकार के होते हैं, धार्मिक साहित्य और लौकिक साहित्य। धार्मिक साहित्य में ब्राह्मण ग्रंथ, ब्राह्मण ग्रंथ में जैसे वेद, उपनिषद, रामायण, महाभारत, पुराण, स्मृति ग्रंथ, ब्राह्मणेतर ग्रंथ, ये सब आ जाते हैं। वहीं पर अगर बात करते हैं लौकिक साहित्य की, तो लौकिक साहित्य में जैसे ऐतिहासिक ग्रंथ हो गए, जीवनियां हो गई, कल्पना प्रधान हो गया और गल्प साहित्य का भी वर्णन इसमें आता है। तो ये थी साहित्यिक स्रोत की बात। आगे बात करते हैं, पहले अब पांडुलिपि की बात कर लेते हैं। देखिए पांडुलिपियां, पांडुलिपियों की बात करते हैं। प्राचीन समय में पुस्तकों को हाथ से लिखा जाता था। प्राचीन समय में भाई मशीनें तो थी नहीं, सबसे पहले पुस्तकों को किससे लिखा जाता था? हाथ से लिखा जाता था, जिसे पांडुलिपि कहा जाता है। इन्हीं को पांडुलिपि कहा जाता है। प्राचीन समय में पुस्तकों को हाथ से लिखा जाता था, जिसे पांडुलिपि कहा जाता है। हस्तलिखित यानो, यानी कि हाथों से लिखा हुआ, हस्तलिखित होने के कारण इन्हें पांडुलिपि या मैन्युस्क्रिप्ट कहते हैं। हाथ से लिखे होने के कारण इन्हें पांडुलिपि या मैन्युस्क्रिप्ट कहते हैं। सामान्यतः पांडुलिपियां ताड़पत्तों अथवा हिमालय क्षेत्र में उगने वाले भुर्ज नामक पेड़ की छाल से बने विशेष तरीके से तैयार भोजपत्र पर लिखी जाती थी। जो पांडुलिपियां थी वो कहाँ लिखी जाती थी? वो ताड़पत्तों या फिर हिमालय क्षेत्र में जो भुर्ज नामक पेड़ है उसकी छाल से बना हुआ एक विशेष तरीके से भोजपत्र होता था, उस पर लिखी जाती थी। ठीक है, इतनी बात क्लियर हुई। आगे बढ़ते हैं। कई पांडुलिपियां संस्कृत में लिखी हुई मिलती हैं, जबकि अन्य प्राकृत अथवा तमिल में भी हैं। मोस्टली जो पांडुलिपियां हैं वो संस्कृत में लिखी हुई हैं और बाकी लिखी तो प्राकृत भाषा में भी हैं और तमिल में भी हैं। ठीक है, चलिए अब बात कर लेते हैं धर्म ग्रंथ की। देखिए, वैदिक धर्म ग्रंथ, वैदिक ग्रंथ सबसे प्राचीन धर्म ग्रंथ है। जो वैदिक ग्रंथ हैं वो सबसे प्राचीन धर्म ग्रंथ हैं, जिनकी कुल संख्या चार है। जो वैदिक धर्म ग्रंथ हैं वो सबसे पुराने धर्म ग्रंथ हैं और हैं कितने? ये चार हैं, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। ठीक है, वेद हमारे कितने हैं? चार, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। चलिए एक एक की थोड़ी थोड़ी बात कर लेते हैं। ऋग्वेद को 1500 से लेकर के 1000 ईसा पूर्व के लगभग माना जाता है। ठीक, ऋग्वेद में मुख्यतः देवताओं की स्तुतियां हैं। किस वेद में देवताओं की स्तुतियां हैं? ऋग्वेद में। किस वेद में देवताओं की स्तुतियां हैं? ऋग्वेद में। इसमें 1028 सूक्त, ऋग्वेद में कितने सूक्त हैं? 1028। और मंडल कितने हैं? 10। ये पॉइंट जरूर अटके जाइएगा। जो ऋग्वेद है इसमें 1028 सूक्त और कुल 10 मंडल हैं। चलिए बात करते हैं यजुर्वेद की। ऋग्वेद की बात हो गई। देखिए यजुर्वेद, यजु, यजु का अर्थ होता है यज्ञ, अर्थात इसमें यज्ञों के नियम एवं विधि विधानों का संकलन मिलता है। यजुर्वेद में किसकी बात की गई है? यजुर्वेद में यज्ञों की बात की गई है। ठीक है, इसमें यज्ञ के नियम, उनके विधि विधान का पूरा पूरी जानकारी मिलती है। जो हमारा यजुर्वेद है वो गद्य एवं पद्य दोनों ही दोनों में है। ठीक है, इतनी बात क्लियर हुई। चलिए बात करते हैं सामवेद की। साम का शाब्दिक अर्थ है गान।
इसे भारतीय संगीत का मूल कहा जा सकता है। किस वेद में संगीत की बात की गई है? सामवेद में संगीत की बात की गई है। ठीक है, साम का अर्थ है गान, गाना। इसमें मुख्यतः सूर्य की स्तुति के मंत्र हैं और सामवेद में सूर्य की स्तुति के भी मंत्र हैं। इतनी बात क्लियर हुई? चलिए बढ़ते हैं आगे। अथर्ववेद की बात करेंगे। देखिए, अथर्ववेद की रचना सबसे अंत में हुई थी। किस वेद की रचना सबसे अंत में हुई? अथर्ववेद की। आप देखिए, इनको सीरियल से भी याद रखेंगे। ठीक है, सबसे अंत में किस वेद की रचना हुई? अथर्ववेद की। इसमें ब्रह्म ज्ञान, इसमें ब्रह्म ज्ञान, धर्म, समाज निष्ठा, औषधि प्रयोग, रोग निवारण, मंत्र, जादू टोना आदि विषयों का वर्णन है। किस वेद में रोग निवारण और जादू टोना का वर्णन है? अथर्ववेद में। ठीक है, या ऐसे भी पूछ सकता है किस वेद में औषधि प्रयोग का वर्णन है? अथर्ववेद में। ठीक है, अथर्ववेद की रचना सबसे अंत में हुई। इसमें ब्रह्म ज्ञान, धर्म, समाज निष्ठा, औषधि प्रयोग, रोग निवारण मंत्र, जादू टोना, इन सब का वर्णन अथर्ववेद में मिलता है। चलिए अब बात कर लेंगे उपनिषद की। ठीक है, उपनिषद, इसमें उप का अर्थ है समीप, पास, और निषद का अर्थ है बैठना, यानी कि पास बैठना। उप का अर्थ हो गया समीप और निषद का अर्थ बैठना, यानी कि पास बैठना या समीप बैठना। अर्थात जिस रहस्य विद्या का ज्ञान गुरु के समीप बैठकर प्राप्त किया जाता है उसे उपनिषद कहते हैं। जिस विद्या का ज्ञान गुरु के समीप बैठकर प्राप्त किया जाता है उसे उपनिषद कहते हैं। उपनिषद वैदिक साहित्य के अंतिम भाग हैं। जो उपनिषद हैं वो वैदिक साहित्य के अंतिम भाग हैं, इसलिए इन्हें वेदांत भी कहा जाता है। इनकी कुल संख्या 108 मानी गई है। जो उपनिषद हैं इनकी कुल संख्या कितनी मानी गई है? 108। भारत का राष्ट्रीय आदर्श वाक्य क्या है? सत्यमेव जयते, जो कि मुंडकोपनिषद से लिया गया है। भारत का राष्ट्रीय आदर्श वाक्य क्या है? सत्यमेव जयते। सत्यमेव जयते कहां से लिया गया है? सत्यमेव जयते मुंडकोपनिषद से लिया गया है।
माय डियर फ्रेंड्स, ये थी आज की आपकी क्लास। इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल के माध्यम से, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, अगर आप उस पर क्लिक करेंगे तो आप टेलीग्राम चैनल पर पहुंच जाएंगे और वहां से आप ये पीडीएफ प्राप्त कर पाएंगे। ठीक है, तो आशा करता हूं कि क्लास आपको पसंद आई होगी और अपना कमेंट जरूर दीजिएगा अगर क्लास आपको, आपको क्लास कैसी लगी, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। ठीक है, और अगर चाहते कि इसी प्रकार से आपकी कंटिन्यू क्लासेस मिलती रहें आपको SST की, तो कमेंट जरूर करके जाइएगा, बता के जाइए। ठीक है, चलिए, थैंक यू।